बार किसी ने एमआईएम को चुनौती दी तो बीजेपी ने दी। इतने वर्षों से इन दोनों ने जैसे हैदराबाद को एमआईएम को लीज पर दे रखा था।
देश में तीसरे चरण की वोटिंग के बाद अब चौथे चरण की तारीख करीब आने लगी है और चौथे चरण में telangana की कई सीटों पर चुनाव है। चुनाव से ठीक पहले प्रधानमंत्री मोदी सीधे telangana के kareem nagar पहुंचे और kareem nagar में उन्होंने सीधा निशाना A I M I am यानी कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष asaduddin owaisi हैं, उन पर हमला किया। A I M I am का नाम लेते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने congress और brs पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि congress और brs ने लंबे समय से हैदराबाद को लीज पर A I M I am को दे रखा है।
congress और brs के बीच जो एपीजमेंट का बॉन्ड है वो बहुत मजबूत है। इतने वर्षों से इन दोनों ने जैसे हैदराबाद को एमआईएम को लीज पर दे रखा था, पहली बार किसी ने एमआईएम को चुनौती दी तो बीजेपी ने दी। बीजेपी की चुनौती से एमआईएम तो घबराई हुई है, उससे ज्यादा congress और brs घबराए हुए हैं। हैदराबाद में दोनों पार्टियां एमआईएम को जितवाने में लगी है।
इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी ने जहां A I M I am पर congress और brs पर हमला किया ही किया, इसके साथ ही साथ उन्होंने राहुल गांधी पर भी तीखा प्रहार किया। इसके साथ ही साथ प्रधानमंत्री मोदी ने राहुल गांधी को भी निशाने पर लिया। राहुल गांधी को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जब से उनका राफेल वाला मामला ग्राउंडेड हो गया है, तब से उन्होंने एक नई माला जपनी शुरू कर दी है। पांच साल से एक ही माला जपते थे, पांच उद्योगपति, फिर धीरे धीरे कहने लगे अंबानी अदानी, लेकिन जब से चुनाव घोषित हुआ है इन्होंने अंबानी अदानी को गाली देना बंद कर दिया है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी ने आगे कहा कि ये शहजादे बताने की कोशिश करें कि इस चुनाव में अदानी अंबानी से उन्होंने कितना माल उठाया है, काले धन के कितने बोरे भरकर मारे, टेम्पू भरकर नोट congress के लिए पहुंचे हैं क्या, आखिर क्या सौदा हुआ है। रातों रात अंबानी अदानी को गाली देना बंद कर दिया, जरूर दाल में कुछ काला है। फिलहाल जैसे जैसे अगले चरणों में चुनाव चल रहा है, वैसे वैसे सियासी तौर पर हमले भी अब तेज हो गए हैं। ऐसे में देखना होगा कि congress, A I M I am और brs की तरफ से प्रधानमंत्री मोदी के हमले पर क्या जवाब आता है। Bureau report, news nation.